हम लोग इस Tutorial में bridge tools के बारे में जानेंगे। bridge tools modeling के समय बहुत ही एक इम्पोर्टेंट टूल्स है। तो हम लोग क्यों ब्रिज ऑप्शंस अप्लाई करें? फर्स्ट हम इसमें एक होल क्रिएट करना चाहते हैं, तो सिंपली क्या करना है, दोनों फेस को सिलेक्ट करके यहाँ से डिलीट ऑप्शंस प्रेस करके यहाँ से फेस डिलीट करना है। नेक्स्ट क्या करना है, एज सिलेक्ट मोड में जाके इन दोनों एज को सिलेक्ट करके यहाँ से ए प्रेस करना है। एक के बाद एक यहाँ से बार बार यहाँ पे सेम काम करना है, यहाँ से ए प्रेस करना है। ये बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। तो सेम काम अगर हम लोग bridge tools अप्लाई करते हैं तो यहाँ पे एक सेकंड में ये जो ब्रिज है वो हो जाएगा। ब्रिज अप्लाई करने के लिए कंट्रोल ई प्रेस करना होगा, control E bridge edge loop. Same काम आप यहाँ पे बहुत ही आसानी से आप कर पाएंगे। सिंपली इन दोनों को सिलेक्ट करना है, कंट्रोल ई प्रेस करके यहाँ पे bridge edge loop, ये करने से इसे कहते हैं ब्रिज। तो अभी और एक एग्जांपल हम लोग देखते हैं। अगर इस तरह की कोई मॉडल हम इस ऑब्जेक्ट एंड इस ऑब्जेक्ट को जोड़ना चाहते हैं तो क्या करना है, edge loop सिलेक्ट करना है। यहाँ पे ये सिलेक्ट मोड में जाके यहाँ पे अगर हम मैनुअली हम लोग इसे जोड़ना चाहते हैं तो क्या करना होगा, यहाँ पे एक एज है, पहले इसकी एडिट मोड में जाना है, इसे सिलेक्ट करना है, इसे सिलेक्ट करना है, ए प्रेस करना है। इस तरह से एक एक फेस को जोड़ना है। तो आप ब्रिज टूल यूज करके इसे एक सेकंड में आप कर सकते हैं। पहले इस edge loop को सिलेक्ट करना है, ऑल्ट प्रेस करना है, यहाँ से ये edge loop सिलेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्या करना है, ऑल्ट प्रेस करना है, शिफ्ट ऑल्ट, ये दोनों edge loop के साथ ब्रिज कर देना है। कंट्रोल ई प्रेस करके यहाँ से bridge edge loop. अभी आप अगर इस होल्स को, इस गैप को अब अगर फिल करना चाहते हैं तो ये भी एक एक करके आप फिल कर सकते हैं। लेकिन हम लोग क्या करेंगे, इस फिल को भी हम लोग bridge tools यूज करके यहाँ पे करेंगे। सो यहाँ पे इसे डिसलेक्ट करना है एंड इसे डिसलेक्ट करना है। नेक्स्ट क्या करना है, कंट्रोल ई, यहाँ से bridge edge loop. तो आप देख पा रहे हो कि कितना आसानी से, मतलब कितना क्विक टाइम में इस edge loop फिल हो गया है, ये जो होल्स था वो फिल हो गया है। तो इस तरह से आप bridge tools यूज करके और भी न्यू न्यू मॉडल्स क्रिएट कर सकते हैं।